Hlo friends, तो मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel legend worker में। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक Mouse Trap Machine बनाने वाले हैं। तो उसको बनाने के लिए मैं एक मोटर का प्रयोग करूंगा। तो आप देख सकते हैं मेरे हाथ में अभी दो मोटर हैं। आप इनमें से किन्हीं एक मोटर से भी बना सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तो अभी मैं इस मोटर का प्रयोग करूंगा और उसको साइड में रखकर इस नाइन वाट बैटरी का प्रयोग करूंगा। आप देख सकते हैं ये कुछ इस प्रकार से है और इसको अभी मैं साइड में रख दूंगा। और इसको साइड में रखने के बाद मैं कुछ इस प्रकार के कार्डबोर्ड का प्रयोग कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं इस प्रकार के हैं और आपको ये दो छोटे वाले तरीके से भी काट लेने हैं। और एक कार्डबोर्ड जिसमें मैंने इस प्रकार से कट कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। और अभी इसको साइड में रख कर हम बम्बू स्टिक्स लेंगे। आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से होती हैं और ये सारी चीज़ें आपको आपकी लोकल मार्केट में बहुत ही आराम से और सस्ते में मिल जाएंगी। और मैंने इसको बनाने के लिए इस कार्डबोर्ड में अपनी ग्लू गन की सहायता से थोड़ा सा ग्लू लगाकर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जोड़ दूंगा। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। और आप लोगों को भी कुछ इसी प्रकार से अपने कार्डबोर्ड को भी इसी में ऐड कर लेना है। और अब मैं अपने कार्डबोर्ड के दूसरे सिरे को भी उसमें अच्छे से ग्लू गन की सहायता से जोड़ दूंगा। और अब मैं अपने कार्डबोर्ड के तीसरे सिरे को भी कुछ इसी प्रकार से ग्लू गन की सहायता से उसमें जोड़ दूंगा। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारा बॉक्स है वो कुछ इस प्रकार सा दिखेगा। और अब मैं इस कार्डबोर्ड को लूँगा और इसमें मैंने इस प्रकार की बम्बू स्टिक्स को कट कर लिया है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा फेविगम लगा है और लगाने के बाद हम अपनी बम्बू स्टिक्स को इसमें कुछ इस प्रकार से ऐड करेंगे। फ्रेंड्स, अभी मैं वीडियो थोड़ी सी स्किप कर रहा हूँ और आप लोग देख सकते हैं हमारी सारी स्टिक्स ऐड होने के बाद ये कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। और अब मैंने दो पतले से कार्डबोर्ड काट कर उसमें इस प्रकार से ऐड कर दूंगा। आप लोग देख सकते हैं इसको ऐड करने के लिए मैंने अपनी ग्लू गन की सहायता ली है और ऐड करने के बाद ये कुछ इस प्रकार सा दिखेगा। और अब हम अपने दो छोटे वाले टुकड़े लेंगे जो मैंने पहले आपको वीडियो में दिखाया है। और इसमें आप देख सकते हैं मैंने पेन से कुछ इस प्रकार से मार्क कर लिया है और एक रबड़ बैंड। और अब आप लोग मेरे हाथ में इस प्रकार से एल्युमिनियम का वायर देख सकते हैं। अब मैं एक छोटी सी बम्बू स्टिक काट कर यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अपनी ग्लू गन की सहायता से लगा दूंगा। आप लोगों को भी इसी प्रकार से लगा लेना है।
और अब मैं अपने वायर को लेकर अपने एल्युमिनियम वायर में कुछ इस प्रकार से ऐड करूँगा। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने अपने वायर को उसमें अच्छे प्रकार से कस दिया है कुछ इस प्रकार से। और अब हम इस पर शोल्डिंग करेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने थोड़ी सी वीडियो स्किप की है और शोल्डिंग कर दी है। और अब हम इसमें अपनी ग्लू गन की सहायता से थोड़ा सा ग्लू लगाएंगे इसको यहाँ पर पेस्ट करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं। और ये अपना दूसरा सिरा यहाँ पर कुछ इस प्रकार से लगा देंगे। और अब आप लोग देख सकते हैं इसको लगाने के बाद ये कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। और अब हम अपने इस कॉर्नर वाले साइड पे अपनी रबर बैंड को डबल करके कुछ इस तरीके से लगा देंगे। और अब आप लोग देख सकते हैं जब इस पर चूहा जाएगा तो उसके भार से ये नीचे दबेगा और एक ये स्विच की तरह काम करेगा। और अब हम इसको भी अपनी ग्लू गन की सहायता से कुछ इस प्रकार से यहाँ पर लगा देंगे। तो आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ पर लगा दिया है। और अब हम अपने कार्डबोर्ड के इस सिरे को लेकर वहाँ पर दो छोटे-छोटे कार्डबोर्ड के टुकड़े लगा देंगे। आप लोग देख सकते हैं और आप लोगों को भी कुछ इस प्रकार से ही कर लेना है। और अब हमें दो बम्बू स्टिक्स की ज़रूरत पड़ेगी जो कुछ इस प्रकार की हैं। और इसमें यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अपनी ग्लू गन की सहायता से लगा दिया है। और अब हम अपने कार्डबोर्ड को कुछ इस प्रकार से हल्का सा फोल्ड कर देंगे। और अब हम इसको साइड में रखेंगे और साइड में रखने के बाद हमें अब पेन के कैप की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप देख सकते हैं मैंने पेन के कैप को ले लिया है और उसके जो ऊपर के कैप होते हैं उसको भी मैंने हटा दिया है। और अब हम इसको छोटे-छोटे कट करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसको इस प्रकार से कट कर लेना है। और अब हम इसको कार्डबोर्ड के ऊपरी और निचली सिरे में लगाएंगे, कुछ इस प्रकार से लगा देना है। और अब हम अपने बम्बू स्टिक्स वाले कार्डबोर्ड के सिरे को लेकर उसके होल्स में से कुछ इस प्रकार से निकाल लेंगे। और अब हमें इसकी दूसरी तरफ भी कुछ इसी प्रकार से उनको भी लगा देंगे। आप लोग देख सकते हैं मैंने उनको बम्बू स्टिक्स से लेकर वहाँ पर कुछ इस प्रकार से ऐड कर दिया है और निचले सिरे को भी। और अब मैंने पेन को लेकर वहाँ कोने में कुछ इस प्रकार से एक होल कर लिया है। और अब हम उस होल से अपने वायर को वहाँ से बाहर निकाल लेंगे। तो आप लोग देख सकते हैं वीडियो में कि मैंने कुछ इस प्रकार से इसको बाहर निकाल लिया है। और आप लोग ये भी देख सकते हैं कि ये कितना अच्छे से फ्रीली मूवमेंट कर रहा है।
और अब आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का मैंने लिया है और ये आपको आपकी लोकल मार्केट में इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट की शॉप पर मिल जाएगा। और ये पेन की रिफ़िल का कैप। और अब मैंने अपनी बैटरी को ग्लू गन की सहायता से यहाँ पर कुछ इस प्रकार से ऐड कर दिया है और अपनी मोटर को भी यहाँ पर ऊपरी सिरे पर लगा देना है। तो आप लोगों को भी कुछ इसी प्रकार से इसको लगाना है। फ्रेंड्स, और अब मैंने अपने पेन की रिफ़िल के को कुछ इस प्रकार से और उसके आगे इसको भी लगा लिया है और अब हम इसको जो है अपनी कार्डबोर्ड में लगा देंगे कुछ इस प्रकार से। और अब मैं अपनी वायरिंग करूँगा तो मैंने वायरिंग के लिए थोड़ा सा फ्रेंड्स वीडियो को स्किप किया है। और आप देख सकते हैं मैंने वायरिंग को कुछ इस प्रकार से किया है, जो दो ब्लू वायर थे उनको बैटरी के माइनस पर और मोटर के माइनस पर और एक वायर को बैटरी के प्लस और मोटर के प्लस पर डायरेक्ट जोड़ दिया है। आपको भी कुछ इस प्रकार से वायरिंग कर लेनी है। और अब हम इसके ऊपरी सिरे को भी कुछ अच्छे से कवर कर लेंगे। तो कवर करने के लिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर भी बम्बू स्टिक्स का प्रयोग करूँगा। आप लोगों वीडियो में देख सकते हैं। और मैंने अपनी बम्बू स्टिक्स को कार्डबोर्ड में कुछ इस प्रकार से लगा दिया है। और अब मैं इसको लगाने के लिए भी वीडियो थोड़ी सी स्किप कर रहा हूँ। और आप लोग देख सकते हैं ये लगने के बाद कुछ इस प्रकार से दिखेगा। और मैंने एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा लिया है, आप लोग देख सकते हैं जो कुछ इस प्रकार से है। और अब हम इसको ग्लू गन की सहायता से यहाँ पर ऐड कर देंगे। आप लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपको भी कर लेना है। और अब आप लोग देख सकते हैं ये बनने के बाद कुछ इस प्रकार से दिख रहा है और ये बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में भी। और अब आप देख सकते हैं जब चूहा जो है यहाँ पर आएगा और उसका पैर यहाँ पे पड़ेगा तो उसके भार की वजह से ये डोर कुछ इस प्रकार से फट से बंद हो जाएगा। मैं आपको फिर से दिखा रहा हूँ, जैसे ही यहाँ पर चूहा आएगा और उसका पैर यहाँ पे कुछ इस प्रकार से पड़ेगा तो वो जो डोर है वो अपने आप अचानक से बंद हो जाएगा। और फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। अगले नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा channel legend worker. Thank you.